करीब दस प्रतिशद है इन सबके जरिये देश के विबिन वर्गों को आर्थिक व्यवस्ता की कडियों को बीस लाख करोर रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा बीस लाख करोर रुपिय का एक पैकेज दो हजार बीस में देश की विकास यात्रा को ट्वेंटी लाख्स ट्वेंटी ट्वेंटी में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गती देगा आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में लेंड लेबर लिक्विडिटी और लॉज सभी पर बल दिया गया है ये आर्थिक पैकेज हमारे कुटिर उद्योक ग्रह उद्योक हमारे लगू मंजोले उद्योक हमारे MSME के लिए है जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है ये आर्थिक पैकेज देश के उस स्रमिक के लिए है देश के उस किसान के लिए है जो हर सिती हर मौसम में देश वास्यों के लिए दिन रात परिश्णम कर रहा है ये आर्थिक पैकेज हमारे देश के मद्यम बर्क के लिए है जो इमामदारी से टेक्ष देता है देश के विकास में अपना योगदान देता है ये आर्थिक पैकेज भारतिय उद्योग जगत के लिए हैं जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है कल्षे सुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्मंत्री जी द्वारा आपको आत्मा निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक पैकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगी साथियों आत्मा निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है आपने भी अनुभव किया है कि बीते छे वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुए उनके कारण आज संकट के इस समय भारत की विवस्ताएं अधिक सक्षम अधिक समर्थ नजर आई है वर्ना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में किसान की जेब में पहुँच पाएगा लेकिन यह हुआ वो भी तब हुआ जब तमाम सरकारी दफ्तर बंद थे ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे जन्धमन आधार मोबाइल जे ए एम जेम की त्री सक्ति से जुड़ा सिर्फ एक रिफॉम था जिसका असर हमने अभी देखा अब रिफॉम्स के उस दाइरे को व्यापक कर रहा है नई उंचाई देनी है ये रिफॉम्स खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे ताकि किसान भी ससकत हो और भविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकट में कृशी पर कम से कम असर हो ये रिफॉम्स रेशनल टैक्स सिस्टम सरर और स्पस्ट नियम कानूं उत्तम इंफास्रक्टर समर्थ और सक्षम हुमन डिसोर्सिच और मजबूत फाइनांचल सिस्टम के दिर्माण के लिए होंगे ये रिफॉम्स बिजनेस को प्रोसाइट करेंगे निवेश को आकरशित करेंगे और मेक इन इंडिया के हमारे संकल्प को ससक्त करेंगे साथियों आत्म निर्भरता आत्म बल और आत्म विश्वास से ही संबव है आत्म निर्भरता ग्लोबल सप्लाई चेन में कडीज परधा के लिए भी देश को तयार करती है और आज ये समय की मांग है कि भारत हर्स परधा में जीते ग्लोबल सप्लाई चेन में बड़ी भूमी का निभाए इससे समझते हुए आर्थिक पैकेज में अनेक प्रावधान किये गए है इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशनसी बढ़ेगी और क्वालिटी भी सूनिस्चित होगी आथियों ये संकट इतना बड़ा है कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं हिल गई है लेकिन इनी परिस्तितियों में हमने देश ने हमारे गरीब भाई बहनों की संगर्ष शक्ति उनकी संयम शक्ति का भी दर्शन किया है खास कर हमारे जो रेड़ी वाले भाई बहन है ठेला लगाने वाले है पट्री पर सामान बेचने वाले है जो हमारे स्रमिक साती है जो गरों में काम करने वाले भाई बहन है उन्होंने इस दोरान बहुत कश्ट जेले हैं तपच्या किया है जाक किया है ऐसा कौन होगा जिसने उनकी अनुपस्तिति को मैसूस नहीं किया अब हमारा कर्टब यह है उन्हें ताकत पर बनाने का उनके आर्ति हितों के लिए कुछ बड़े कदम उठाने का इसे ध्यान में रखते हुए गरीब हो, स्रमिक हो, प्रवासी मद्दूर हो पशुपालक हो, हमारे मच्छुवारे साती हो संगटिक शेत्र से हो या संगटिक शेत्र से हर तबके के लिए आर्थिक पैकेज में कुछ महत्वपूर्ण फैसलों का ऐलान किया जाएगा साथियों, कोरोना संकट में हमें लोकल मैनुफैक्चरिंग, लोकल मार्केट, लोकल सप्लाइचेन इसका भी महत्वप बराबर समझा दिया है संकट के समय में लोकल ने ही हमारी डिमांड पूरी की है हमें इस लोकल ने ही बचाया है लोकल सिर्फ जरूरत नहीं, बल्कि हम सब की जिम्मेदारी है समय ने हमें सिखाया है कि लोकल को हमें अपना जीवन मंत्र बनाना ही होगा आपको आज जो ग्लोबल ब्रैंड्स लगते हैं वो भी कभी ऐसे ही बिलकुल लोकल थे लेकिन जब वहां के लोगों ने उनका इस्तेमाल शुरू किया उनका प्रचार शुरू किया उनकी ब्राणिंग की उन पर गर्व किया तो वो प्रोडक्स लोकल से ग्लोबल बन गए हैं इसलिए आज से हर भारतवासी को अपने लोकल के लिए वोकल बनना है लोकल के लिए वोकल बनना है न सिर्फ लोकल प्रोडक्स खरिदने हैं बल्कि उनका घर्व से प्रचार भी करना है मुझे पुरा विश्वास है कि हमारा देश ऐसा कर सकता है आपके प्रयास होने तो हर बार आपके प्रती मेरी स्रद्धा को और भड़ाया है मैं गर्व के साथ एक बात महसुस करता हूँ याद करता हूँ जब मैंने आपसे देश से खादी खरिदने का आगरे किया था ये भी कहा था कि देश के हैंडलूम वर्कर्स को सपोर्ट करें आप देखिए बहुत ही कम समय में खादी और हैंडलूम दोनों को ही डिमांड और विक्री रिकॉर्ड सर पर पहुँच गई इतना ही नहीं उसे आपने बड़ा ब्रान भी बना दिया बहुत छोटा सा प्रयास्ता लेकिन परणा मिला बहुत अच्छा परणा मिला साथियों सभी एक्सपर्स बताते हैं साइंटिस्ट बताते हैं कि कोरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहेगा लेकिन साथ ही हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते कि हमारी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ कोरोना की इर्दगिर्द ही सिमट कर रह जाए हम मास्क पहनेंगे दोगजदूरी का पालन करेंगे लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे इसलिए लोगडाउन का चौथा चरण लोगडाउन फोर पूरी तरह नए रंग रूप वाला होगा नए नियमों वाला होगा राज्यों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं उनके आधार पर लोगडाउन फोर इससे जुड़ी जानकारी भी आपको 18 मैसे पहले दी जाएगी मुझे पूरा भरोसा है कि नियमों का पालन करते विये हैं हम करोना से लड़ेंगे भी और आगे भी बढ़ेंगे साथियों हमारे यहां कहा गया है सर्वम आत्म वशम शुखम अर्थात जो हमारे वश में हैं जो हमारे नियंत्रण में हैं वही सूख है आत्म निर्भरता हमें सूख और संतोष देने के साथ साथ ससक्त भी करती है 21 वी सदी भारत की सदी बनाने का हमारा दाइत्व आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा होगा इस दाइत्व को 130 करोर देशवास्यों की प्राण सक्ति से ही उर्जा मिलेगी आत्म निर्भर भारत का ये यूग हम भारत वासी के लिए नूतन प्रण भी होगा नूतन पर्व भी होगा अब एक नई प्राण शक्ति नई संकल्प सक्ति उसे लेकर के हमें आगे बढ़ना है जब आचार विचार कर्त दिभाव से सराबोर हो करमड़ता की पराकाष्टा हो कौशल्य की पूजी हो तो आत्म निर्भर भारत बनने से कौन रोक सकता है हम भारत को आत्म निर्भर भारत बना सकते हैं हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहेंगे इस संकल्प के साथ, इस विश्वास के साथ, मैं आपको बहुत-बहुत शुबकामनाई देता हूँ, आप अपने स्वास्त का, अपने परिवार, अपने करीबियों का जरूर ध्यान रखिए, बहुत-बहुत धन्यवाद.